नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MCQ IQ में। आज मैं आपको पढ़ाऊंगा जो भी हमारे चेयरमैन है intelligence agency of India, Indian defence force के। Indian defence force में ARMY आती है, NAVY आती है और AIR FORCE आती है। ये हमारी Indian defence force हो गई। और जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी है जैसे रो हो गई, तो इनके इनके चेयरमैन एग्जाम में पूछ लेते हैं, तो मैं आपको फुल फॉर्म बताऊंगा इसके। ये ऑर्गेनाइजेशन कब बनी थी, उसके डायरेक्टर जनरल कौन है और ये कौन सी मिनिस्ट्री के अधीन काम करती है। फुल एक्सप्लेनेशन वीडियो है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट इंटेलिजेंसी एजेंसी हमारी आईबी, इंटेलिजेंस ब्यूरो बोलते हैं जिसको। इसके डायरेक्टर जनरल है, आपको इनका नाम याद रखना है, तपन डेका। ये बनी कब थी? 1887 में बनी थी आईबी। मगर नेशनलाइज कब हुई थी? दोनों क्वेश्चन अलग हैं। अगर बनने की बात करेगा तो 1887 में बनी थी, मगर नेशनलाइज हुई थी जब हमारा देश आजाद हुआ था 1947 में। उसके बाद न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है। इसका मोटो क्या है? Always alert. अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि जो आईबी है ना, वो कौन सी मिनिस्ट्री के अधीन काम करती है? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अधीन काम करती है आईबी। देखिए आईबी जो है ना, इंडियन डोमेस्टिक इंटेलिजेंसी है, जैसे रो होती है और आईबी होती है। तो आईबी इंडिया में जो भी गतिविधियां होती है, आतंकवादी गतिविधियां या कोई बॉम्ब लगा रहा है या कोई भी गतिविधि है जो हमारे देश को हानि पहुंचाएगी, उसके लिए आईबी काम करती है। ये डोमेस्टिक इंटेलिजेंसी है। इंटरनल सिक्योरिटी देखती है हमारे इंडिया की, काउंटर इंटेलिजेंसी एजेंसी है आईबी। फिर रो की बात करते हैं, इसका फुल फॉर्म याद रखिए, the research and analysis wing. इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? रवि सिन्हा। 1968 में बनी थी रो, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है। इसका मोटो क्या है? Law protect when it's protected. और यह हमारी फॉरेन इंटेलिजेंसी एजेंसी इंडिया की। जो भी और देशों में गतिविधियां होती हैं, बहुत सारी मूवी में देखा होगा आपने कि जो हमारी रो है वो दूसरी कंट्री में जाके पता करती है कि इंडिया में, इंडिया को दूसरे कंट्री से क्या खतरा है, तो ये काम करती है रो। जो भी आतंकवादी वगैरह हैं दूसरी कंट्री में जो हमारे देश को नुकसान पहुंचाएंगे, उनके लिए रो बनी है। ये फॉरेन इंटेलिजेंसी एजेंसी है। नेक्स्ट तो एजेंसी हमारी जिसको हम सीआईडी बोलते हैं। आपने देखा होगा सोनी में एक सीरीज आती थी सीआईडी नाम की, उसी सीआईडी की बात कर रहा हूँ जिसका फुल फॉर्म है क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट। ये 1902 में बना था दिल्ली में। हेडक्वार्टर कहाँ पर है इसका? न्यू दिल्ली में। देखिए क्वेश्चन क्या आता है, हम किसको बोलते हैं father of Indian CID? CID के फादर किसको बोलते हैं? राय बहादुर पंडित शंभुनाथ को हम सीआईडी के फादर बोलते हैं। फिर आता है CBI, central bureau of investigation, 1963 में बना था, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर। इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? प्रवीण सूद, और काफी इंपॉर्टेंट है। अब मैं आपको ये बताता हूँ जो सीआईडी है और सीबीआई में फर्क क्या है। तो जो सीबीआई है ना, इसको हम सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन बोलते हैं, ये किसके अधीन काम करता है? ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन आता है, जिसको सेंट्रल होम मिनिस्ट्री संभालती है। जैसे अमित शाह होम मिनिस्टर है तो वो संभालते हैं सीबीआई को, यानी ये सेंट्रली वर्क करता है। और सीआईडी की बात करेंगे तो जो स्टेट गवर्नमेंट है, आपको पता है हमारी कितनी स्टेट है? 28 स्टेट है। तो 28 स्टेट में अलग अलग स्टेटों में सबकी पर्सनल सीआईडी होती है, जो home ministry, state home ministry के अधीन काम करती है। तो दोनों में कंफ्यूज मत होना। सीआईडी पूछेगा तो स्टेट गवर्नमेंट के अधीन काम करती है और स्टेट गवर्नमेंट के लिए काम करती है सीआईडी। सीबीआई सेंट्रल गवर्नमेंट की होती है। Indian defence force की बात करते हैं, देखिए Indian defence force में indian armed force ये सब आती है, जिसमें ARMY, NAVY, AIR FORCE. और ये तीनों जो हमारी आर्म फोर्स है ना, वो defence मिनिस्ट्री के अधीन काम करती हैं। आप ये भी याद रखो, ARMY, NAVY, AIR FORCE जितनी भी हमारे आर्म फोर्स हैं उसके जो डायरेक्टर जनरल होते हैं वो कभी भी सिविलियन नहीं होते, आईपीएस ऑफिसर नहीं होते। देखिए आईपीएस ऑफिसर जैसे और भी हमारी ऑर्गेनाइजेशन है, आईबी हो गई, रो हो गई, इसमें जो डायरेक्टर जनरल होते हैं वो आईपीएस ऑफिसर की रैंक होती है उनकी। मगर आर्म फोर्स में एक सिविलियन और आईपीएस ऑफिसर कभी भी अपॉइंट नहीं होता। इसमें जो अपॉइंट होते हैं एडमायरल जनरल अपॉइंट होते हैं और ये defence मिनिस्ट्री करती है। अगर क्वेश्चन आता है कि जो हमारी defence फोर्स है और इंडियन आर्म फोर्स है उसके सुप्रीम कमांडर कौन है, तो इन तीनों फोर्स के सुप्रीम कमांडर कौन है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। जो हमारे प्रेसिडेंट होते हैं इंडिया के, वो सुप्रीम कमांडर होते हैं। ये तीनों फोर्सेस उनके अधीन आती है। देखिए जो indian defence force है उसमें इंडियन आर्म फोर्स भी आती है, Indian armed force, Indian army, navy और AIR FORCE आती है। और इंडियन आर्म फोर्स में सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स भी आती है, जैसे Assam rifle, border security force, BSF, CISF, इनके फुल फॉर्म याद रखना, डायरेक्ट आते हैं एग्जाम में। सीआरपीएफ, आईटीबीपी, एनएसजी और एसएसबी, ये जितनी भी आर्म पुलिस फोर्स हैं ये भी defence फोर्सेस हैं हमारी। तो जितनी भी ये फोर्स हैं सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स, ये कौन सी मिनिस्ट्री के अधीन काम करती है? ये होम मिनिस्ट्री के अधीन काम करती है, यानी जो अमित शाह है वो उसको, अमित शाह जो है वो हेड है इसके। जो सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स है ना, इसके जो डायरेक्टर जनरल बनते हैं वो हमेशा आईपीएस ऑफिसर बनते हैं। जो भी आईपीएस ऑफिसर होते हैं वो इनके डायरेक्टर जनरल बनते हैं। एक क्वेश्चन ये आ सकता है, जो हमारी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स है इनमें से सातों में से सबसे पुरानी कौन सी है, ओल्डेस्ट कौन सी है? तो जो आसाम राइफल है ना वो बनी थी 1833 में और ये ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री फोर्स है, सेंट्रल आर्म फोर्स है हमारी। अब मैं आपको इंडियन आर्म फोर्स के बारे में बताता हूँ। जैसे देखिए जो इंडियन आर्म फोर्स है ना, इसमें ARMY आती है, NAVY आती है और AIR FORCE आती है। इन तीनों को कौन संभालता है? इन तीनों को संभालता है chief defence staff, सीडीएस बोलते हैं जिसको। आपको पता होगा ये पोस्ट नई बनाई गई थी दो तीन साल पहले। तो अभी प्रेजेंट में जो हमारे chief of defence staff है कौन है वो? अनिल चौहान। इनका नाम बिल्कुल मत भूलना। और इंडियन NAVY, ARMY और AIR FORCE जो भी डायरेक्टर जनरल है इनके, इनका नाम भी बिल्कुल नहीं भूलना आपको। अब इंडियन NAVY की बात करते हैं। हम NAVY डे कब बनाते हैं? NAVY डे हम चार दिसंबर को बनाते हैं। आप कैसे याद रखोगे? तो एन ए वी वाई, इसमें चार अक्षर हैं, मतलब चार तारीख को हम NAVY डे मनाते हैं। फिर चीफ ऑफ नेवल स्टाफ कौन है? जो NAVY के चीफ है एडमायरल आर हरि कुमार, ये NAVY के चीफ है। और वाइस चीफ कौन है? देखिए जो भी वाइस चीफ होता है ना, आगे चल के वही चीफ बनता है। तो वाइस चीफ कौन है NAVY के? एडमायरल दिनेश के त्रिपाठी, ये वाइस चीफ बने NAVY के। फिर indian army की बात करते हैं। ARMY डे हम मनाते हैं पंद्रह जनवरी को। ARMY के चीफ कौन है? मनोज पांडे जी ARMY के चीफ हैं। और वाइस चीफ कौन है ARMY के? एम वी सुचिंद्रा कुमार, ये वाइस चीफ है ARMY के। AIR FORCE की बात करते हैं। AIR FORCE, AIR FORCE डे हम कब मनाते हैं? आठ अक्टूबर को। आप कैसे याद रखोगे? देखिए AIR FORCE में कितने शब्द आते हैं, कितने अक्षर आते हैं? ए आई आर, ये तीन हो गए, फिर ये फाइव वर्ड हो गए, तो प्लस कर दोगे तो आठ हो जाएगा। तो आठ अक्टूबर को हम मनाते हैं हर साल indian air force day. Chief कौन है AIR FORCE के? तो विवेक राम चौधरी इसके चीफ हैं और वाइस चीफ हैं अमरप्रीत सिंह। तो इंडियन आर्म फोर्स में जो भी मैंने आपको चीफ बताए इनके नाम बिल्कुल मत भूलना, चीफ ऑफ defence के नाम बिल्कुल मत भूलना। ये जितने भी क्वेश्चन बताए वो बहुत एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है। तो चीफ ऑफ defence कौन है हमारे? अनिल, अनिल चौहान। ARMY के चीफ है मनोज पांडे।
AIR FORCE के चीफ है हमारे air marshal V R Chaudhari और NAVY के चीफ है एडमिरल आर हरिकुमार। अब Indian Defence Force की बात करते हैं तो डायरेक्टर जनरल देखते हैं Indian Defence Force जो हमारी पैरामिलिट्री फोर्स है और आर्म फोर्स है। तो Assam rifle Assam rifle oldest paramilitary force है इंडिया की। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है और 1835 में बनी थी, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके डायरेक्टर जनरल है लेफ्टिनेंट जनरल प्रदीप चंद्रन नायर। फिर बीएसएफ की बात करते हैं, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स बोलते हैं, इनके फुल फॉर्म भी याद रखो आप, नितिन अग्रवाल, नितिन अग्रवाल बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल बने हैं। फिर सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स जिसको हम सीआईएसएफ बोलते हैं, ये इससे क्वेश्चन जरूर आएगा एक बार, क्योंकि नैना सिंह, नैना सिंह जो है वो डायरेक्टर जनरल बनी है सीआईएसएफ की। आज तक के इतिहास में यह फर्स्ट वुमेन डायरेक्टर जनरल बनी है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की, इसलिए यह सुपर इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। इससे क्वेश्चन आ सकता है नैना सिंह कौन सी पैरामिलिट्री फोर्स की डायरेक्टर जनरल बनी है, तो सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की। फिर सीआरपीएफ की बात करते हैं, central reserve police force, Anish Dayal Singh इसके डायरेक्टर जनरल हैं। आईटीबीपी की बात करते हैं, Indian Tibetan border police force, Rahul Rasgotra इसके डायरेक्टर जनरल बने। फिर एनएसजी की बात करते हैं, national security guard M A Ganapati इसके डायरेक्टर जनरल बने। फिर एसएसबी, एसएसबी की बात करते हैं, सशस्त्र सीमा बल, दलजीत सिंह चौधरी इसके डायरेक्टर जनरल बने। तो जितने भी मैंने आपको चेयरमैन और डायरेक्टर जनरल बताए, ये बहुत आते हैं एग्जाम में, डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है जिससे आप अपना स्कोर इंक्रीज कर सकते हो। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें MCQ IQ को और कमेंट शेयर में कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching MCQ IQ.